अब एना यहाँ पे अपना ड्रेस बनाने के काम में लग जाती है। वहाँ रॉबर्ट अभी भी अपने किंग के प्रेशर में रहता है। ग्रैन को कैसल का होल्ड अभी भी नहीं मिल पाता और विवियन अपने लड़कियों के लिए एक अच्छा सा सूटर ढूँढने में लगी होती है। यहाँ एक गाना होता है जिसमें सभी का स्ट्रगल दिखाया गया है। अब विवियन और उसके डॉटर्स बॉल में जाने की तैयारी में लगे हुए होते हैं। विवियन की दोनों डॉटर्स अलग ही ख्वाबों में खोई हुई रहती है। उन्हें लगता है कि अगर उन दोनों में से कोई एक भी प्रिंसेस बन गई तो भी उनके फैमिली की इज़्ज़त बढ़ जाएगी और वो बहुत ही ऐशो आराम की ज़िंदगी काट सके। तभी उनके सपनों को चकनाचूर करने के लिए वहाँ पे एला आ जाती है। वो बहुत ही खूबसूरत सा ड्रेस पहनकर आती है जो उसने डिज़ाइन किया हुआ होता है। विवियन उसके ड्रेस को देखकर तारीफ़ करती है और कहती है कि पर तुम नहीं आ सकती बॉल में क्योंकि तुम्हारी शादी तो मैंने थॉमस से ऑलरेडी फिक्स कर चुकी है। कहती है कि थॉमस, मैं उससे शादी नहीं करूँगी और वो कहती है कि मुझे बॉल में आना होगा क्योंकि उसे उसकी ड्रेस की डिज़ाइंस वहाँ पे दिखानी होती है। फिर भी विवियन उसे मना कर देती है। एला रोते हुए बेसमेंट में नीचे आकर खड़ी हो जाती है और बहुत रोती है। तभी हमें स्टार्टिंग सीन में जिस लेडी बग को एला ने बचाया था, सीन हमें दिखाया गया था, वही लेडी बग अब बड़ी हो गई होती है और वो एक फेरी गॉड में बदल गई होती है।
जो वो
वो एला के सामने खड़ी हो जाती है। वो एला को उसी द्वारा बनाई हुई डिज़ाइनिंग ड्रेस पहना देता है। पहनकर एला बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। उसके साथ उसे वो हील्स भी देता है। जो सैंडल्स वो पहनी होती है वो एकदम जादुई होती है। उसी के साथ जो उसके तीन चूहे दोस्त होते हैं उनको भी वो एक तीन आदमियों में बदल देती है जो उसके साथ किंगडम में जाएँगे। तभी एला को फेरी गॉड कहती है कि इन सब का असर सिर्फ बारह बजे तक ही रहेगा। बारह बजने के बाद ये सब कुछ गायब हो जाएगा और तुम अपनी असली रूप में आ जाओगे। यहाँ किंगडम में बॉल का प्रोग्राम ज़ोरों शोरों से चल रहा होता है। सभी प्रिंसेस अपनी प्रिंस को इम्प्रेस करने में लगी रहती है। सभी लड़कियों को लगता है कि प्रिंस को कैसे इम्प्रेस करें। सब नाचते हैं, गाते हैं, अपना अपना टैलेंट दिखाते हैं। सब किंगडम में मौजूद होते हैं, फिर भी प्रिंस रॉबर्ट अभी भी एला का ही इंतज़ार कर रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि एला नहीं दिख रही। वो हर तरफ एला को ही देख रहा होता है, पर वो अभी तक आई नहीं होती है। फाइनली एला किंगडम में पहुँच जाती है, पर उसकी मुलाकात सबसे पहले विवियन से हो जाती है। विवियन को देखकर वो चौंकती है और कहती है कि सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, पर वो कुछ बोले उससे पहले ही विवियन उससे कहती है कि मुझे माफ़ कर दीजिए और आप बहुत ही सुंदर लग रही है। उससे पता चलता है कि एला को विवियन ने पहचाना ही नहीं। इस पर एला कहती है कि थैंक यू और वहाँ से वो जल्दी से चली जाती है।
फाइनली एला और प्रिंस रॉबर्ट मिलते हैं और प्रिंस रॉबर्ट को देखकर एला कहती है कि तुम तो मुझे मार्केट में मिले थे मतलब कि ये प्रिंस रॉबर्ट ही था। और ये सब बात एला समझ जाती है और कहती है, मेरा यहाँ कोई काम नहीं क्योंकि वो एज ए ब्राइड सिलेक्ट होने आई ही नहीं थी। फिर भी प्रिंस रॉबर्ट उसे कहता है कि अब तुम आ ही गई हो तो तुम अपना डिज़ाइनिंग ड्रेस जो उसने प्रिंस रॉबर्ट को बेचा था तो वो किसने पहना है वो नहीं देखोगी।
वो
तो वो उसकी सिस्टर ने पहना हुआ होता है जो कि ग्रैन है, वो दिखाती है सबको कि उसने एक डिज़ाइन ड्रेस पहना हुआ होता है, वो भी एला ने डिज़ाइन किया हुआ। एला देखती है, बहुत खुश होती है और उस पर प्रिंस रॉबर्ट कहता है कि अब इस पर डांस तो बनता है तो वो दोनों डांस करने लग जाते हैं। एकदम इमोशनल और बहुत ही क्यूट डांस करते हैं वो दोनों साथ में। उसके बाद प्रिंस रॉबर्ट एला को अपने प्राइवेट रूम में लेके जाता है, एक प्राइवेट डेट की तरह और उससे कुछ बातें करनी होती। प्रिंस एला को प्रपोज़ करता है, एला भी खुश होती है, दोनों भी प्यार में होते हैं, पर एला सभी बात सुनती है प्रिंस की, पर उसमें करियर का कुछ भी प्रिंस बोलता नहीं। एला को करना होता है बिज़नेस और वो कहती है कि मैं प्यार और करियर में से सिर्फ़ करियर चुनूँगी क्योंकि वहाँ पे वुमन को बिज़नेस नहीं करने दिया जाता था। पर प्रिंस उसके सपोर्ट में था, पर वो ऐसा उसे करना नहीं दे सकता था क्योंकि वो प्रिंसेस होने वाली थी। और दोनों भी अपने करियर को लेकर बहुत सीरियस थे। एला को बिज़नेस करना था और प्रिंस को, और प्रिंस किंगडम का होने वाला किंग था। तो दोनों भी अपने अपने करियर को लेकर सीरियस थे। तो दोनों सोचते हैं कि यहाँ पर वो अपना रिलेशन एंड कर देते हैं। दोनों न चाहते हुए भी वो एंड करने की सोचते हैं। एला वहाँ से रोते रोते जाने ही वाली होती है, पर वो जा नहीं पाती। वो फिर से लौटकर प्रिंस के पास आ जाती है। यहाँ पर इन दोनों का किस होने वाला होता है, पर सडनली बारह बज जाते हैं और एला को याद आ जाता है कि बारह बजे सब कुछ चेंज होने वाला था। तो वो झट से वहाँ से भाग जाती है। प्रिंस रॉबर्ट भी एला से कुछ सवाल नहीं करता और उसको भागने में मदद कर देता है। पूरे लोग उसे देखते रहते हैं, वो उनमें से भाग के चली जाती है। किंग उसके पीछे एक आदमी भेजता है। एला उसे अपनी सैंडल फेंक के मारती है और जल्दी से गाड़ी में बैठ जाती है और सब वहाँ से निकल जाते हैं। उसके ड्रेस में से एक एक फूल निकलने स्टार्ट हो जाते हैं क्योंकि बारह बज जाते हैं। आगे जाते ही सबसे पहले उसके जो तीन दोस्त थे, जो पहले चूहे हुआ करते थे, वो एक एक करके चूहे बन जाते हैं। उसके बाद उसका ड्रेस था, वो भी पुराना हो जाता है। उसकी गाड़ी भी चेंज हो जाती है और दो घोड़े जो थे, वो भी चेंज होता है। सिर्फ़ चेंज नहीं होती, वो उसकी पैर में होती है वो सैंडल तो वो सैंडल लेके घर चली जाती है। तो पार्ट थ्री आ गया है, आप प्लेलिस्ट में सकते हैं और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और पार्ट वाइज मैं बता रही हूँ तो आप इंजॉय कर रहे हैं या नहीं वो भी बताएँ।
कर।